हलो वीवर्स कैसे हैं आप सब लोग आज मैं आपके सामने बहुत प्यारा कलेक्शन लेकर आई हूँ जिसका नाम है नूर बाई साधिय असद वॉल्यूम 3 वॉल्यूम 3 है ये 5 पीस की कैटलोग है ये सभी कलर्स डिफरेंट हैं डिजाइन डिफरेंट हैं दुपट्टे कलर्स सबके बहुत प्यारे हैं सूट्स सब सूट्स बहुत प्यारे हैं अब मैं आपको एक एक करकर सारे पीसे दिखाऊंगी और जो सूट आपको पसंद आ रहा है उसका स्क्रीन शॉट लेकर मेरे वाटसप नमबर पर सेंड कर दिएगा प्लीज ये हमारा डिजाइन बने है परपल कलर है इसका दार परपन कलर है यदि के और इसको यह शिरत है शेट पर ये तर इस अब आपको चिकन कार्य वर्क दिख रहा है शिफ्री या ये लेश लगी हुई यह साइड में यह पैनल में आ रहा है वर्क और यह थोड़ा थोड़ा साइड में आ रहा है यह इसका फ्रंट है कॉर्टन है यह प्यॉर कॉर्टन में है और यह इसका दामन है यह इसका दामन है दामन पर ईम्रॉइड्री हुई होई है ये देखेंology by और्गेंजा पर है ये दामन इसका पैच है यहां से यहां तक ऐसमें रेशम वर्क और जरी वर्क हुआ हुआ है जरी वर्क का इसमें टच है यह देख्या बहुत प्यारा सूट है यह अब मैं आपको इसकी स्लीव दिखा रही हूं फूल स्लीव सेंस की यह और जैसा दामन पर वर्क दिया हुआ है ऐसे ही इसकी स्लीव पर रेशम और जरी का यह आपको बॉर्डर आएगा स्लीव पर यह आपकी दौनों स्लीव हो गई अब मैं आपको इसका बॉटम दिखा रही हूं कॉटन में है बॉटम पर्पिल कलर में सवा दो मीटर बॉटम है इसका प्यॉर कॉटन है शर्ट का भी प्यॉर कॉटन है और बॉटम का भी प्यॉर क और यह इसका जैपरूवी प्रेंट में दुपट्टा है शिफॉन का शिफॉन दुपट्टा है इसका यह सब प्रेंट है प्रेंट दुपट्टा है इसका परपिल कलर में और यह गिरे कलर में इसका पॉर्डर दिया हुआ है यह हमारा डिजाइन नंबर वन था अगर आपको यह सूट पसंद आ रहा है तो इसके स्क्री शॉट लेकर मेरे वाट्सअब नंबर पर सैंड कर दीए WhatsApp नंबर आपको स्क्रीन शॉट लेकर और मेरे वाट्सअब पर सैंड करना है आपको शॉ हुआ हो नमबर स्क्रीन पर यह हमारा सेकंड डिजाइन है और वाइट कलर में है यह यह देखी इसका यह नेक है नेक पर सब यह आपको वर्क दिख रहा है इसमें यह आर्टिफिशल मेरर का वर्क हुआ है रेशम वर्क है और जरी वर्क है यह नेक है बड़ा प्यारक कंट्रास्ट में वर्क हुआ हुआ है इसका यह सब आपको शिफली वर्क दिख रहा है यह सब शिफली वर्क है और यह इसका दामन है यह वर्क है एम्रोइटरी हुई वी इस पर यह सब और यह इसका दामन है दामन पर शिफली वर्क है और यह आर्टिफिशल मेरर वर्क है और रेशम वर्क है इस पर यह लेज दी हुई है दामन के लिए और यह इसकी बैक है बैक प्लेन है इसकी अब मैं आपको इसकी स्लीव्स दिखा रही हूँ यह इसकी स्लीव्स है यह शिफ्ली वर्क है यह बॉर्डर आएगा आपके स्लीव्स पर और यह यहां भी कोटन है यह और कोटन है क्वाइट कलयर रहे है इसका वाइट कलर नहीं है कि दीखिए यह दौनम आपके शिलीवस आगए में स्लीवस भी काफ़ी चोड़ी आपकी बनें जीए और इसकी विड़ική यह बहुत अच्छी है है यह आपको इसका दुपट्टा दिखा रही हूं यह शिफॉन दुपट्टा है इसका डिजिटल प्रिंट में यह देखें यह दोनों साइड इसका यह पलू है इसे यह पलू आएंगा बीच में यह ग्रीन प्रिंटेड पूरा प्रिंटेड है यह शिफॉन दुपट्टा है और सॉफ्ट है बहुत यह हमारा डिजाइन नमबर सेकेंड हो गया यह हमारा नेक्स्ट डिजाइन है डिजाइन नमबर थ्री यह ब्लेक कलर में है ब्लेक कलर है इसका यह शिफ्री वर्क मिल रहा है आपको यह सब शिफ्री वर्क दिख रहा है और यह दामन पर इसके वर्क हुआ है रेशम वर्क है यह यह सब रेशम वर्क है जरी वर्क इसमें टच है थोड़ा थोड़ा जरी वर्क है यह जैसे यह दिख रहा है आपको यह जरी वर्क है और यह रेशम वर्क है यह सब रेशम वर्क दिख रहा है यह इसका दामन है, यह सब शिफली वर्क हुआ वाए यहां, और यह नेक पर आपको यह टाइप अट्टी मिल रही है, साटन की, और यह और गैंजा पर एम्रोइडरी हुई वी है, यह सब यह आपके नेक पर आएगा, जैसे आपको पिक में शो हो रहा है, वैसे है, यहां दिखा रही हूँ, यह इसकी स्लीव से हैं, फुल स्लीव से हैं इसकी, अटेच हैं सी में, प्लेन है यह, इसमें कोई वर्क नहीं है, यह आपको साटन की, बॉर्डर मिल रहा है इसमें, जैसे टाइम में है, और यह हमारा शर्ट हो गई, विट काफी अच्छी है, लेंद भ बखा रही हूँ, कॉटन में है यह बॉटम भी, ब्लेक कलर का, बहुत प्यारा इसका दुपट्टा है, यह देखा, ब्लेक कलर का नेट का दुपट्टा है, यह, टू साइड आपको, वर्क मिल रहा है दुपट्टे पर, और बीच में यह सब, रेशम वर्क है, और साइड में भी यह सब रेशम वर्क मिल रहा है, टू साइड इसके बॉर्डर आ रहा है, कट वर्क बॉर्डर है इसका, नेट में है यह, ब्लेक कलर में, यह देखें, यह, टू साइड बॉर्डर आ रहा है, बड़ा ही खुबसूरत दुपट्टा है यह, बहुत प्यारा सूट है स्क्रीन शॉट लेकर प्लीज मेरे वाट्सेप पर सैंड करते रहें जो आपको पसंद आ रहा है यह देखिए यह हमारा डिजाइन नंबर फोर है स्क्रीन शॉट ले ले आप और यह पिंक कलर में है यह सब आपको पैनल में शिफरी वर्क मिल रहा है यह साइड में भी आपको शिफरी वर्क मिल रहा है यह सब वर्क है और यह लेस लगी हुई है कॉटन की कुरैशिया की पैनल में ये आपको फुल नीचे तक फर्क मिल रहा है नेक से लेके दामन तक और ये अब आपका दामन है और गैंजा पर दामन है ये पैच है ये दामन पर बट इस्टेज जाय है ये आपको रेशम एमरोडरी मिल रही है और जरी का टैच है इन पर ये देखे ये दामन है बड़ा ये खुब्सूरत दामन है विर्थ काफी अच्छी है हेवी से हेवी लेडी का आराम से बनेगा प्यूर कॉटन है बहुत फाइन कॉटन है इसकी सबी सूर्स की बहुत प्यारे डिजाइन है और कॉटन भी बहुत अच्छी है और ये स्लीज आ गई इस पर भी शिफ्री वर्क हो रहा है स्लीज पर ये दौनों स्लीज हो गई अब मैं आपको इसका बॉटन दिखा रही हूं ये क्रीम कलर में बॉटन मिल रही है इसके साथ कॉटन में ही है ये और ये कोटन का दौपट्टा है इसके साथ प्रिंटेट लैंथ काफी अच्छी है दौपटते की कॉटन में है इस केटलॉग में टूफीस में कॉटन दौपट्टे है और टू में शिफॉन और एक सूट में ब्लैक वाले में नेट का दौपटता है यह हमारा design number 4 हो गया यह हमारा last design है design number 5 peach color है इसका cotton में है यह fabric सभी suit का cotton का है अब मैं आपको इसका shirt दिखा रही हूँ front है यह यह neck बने हुआ है यह सब risham work हुआ है यह सब आपको रेशम वर्क मिलना है पैनल में है यह पूरा नीचे तक दामन तक यह आपको पैनल में वर्क मिलना है और यह साइड में भी आपको वर्क मिलना है यह सब एंब्रॉइडरी हुई है रेशम वर्क है यह सब फाइन थ्रेड वर्क है यह दामन हो गया इसका और्गेंजा पर आ रहा है यह दामन यह देखें यह पैच है और्गेंजा का स्टेजडे है सी में आपको अलग से स्टेज नहीं कराना है और इस पर वर्क हुआ है रेशम का दामन पर भी रेशम वर्क हुआ है एकदम फाइन वर्क है देखें आपको शोग हो रहा होगा बहुत फाइन वर्क है अब मैं आपको इसकी स्लीव्स दिखा रही हूँ यह इसकी स्लीव्स हो गई स्लीव्स पर वर्क हो रहा है यह दोनों स्लीव्स हैं इसकी अब मैं आपको इसका बॉटम निखा रही हूँ बॉटम कॉटन में वाइट कलर में है सब दो मीटर निकलेगा बॉटम का फैब्रिक एंड यह इसका कॉटन का दुपट्टा है पीच कलर में ही है यह भी और यह सब आपको प्रिंट मिल रहा है इसमें बड़ा ही खुबसूरत दुपट्टा है कॉटन को दुपट्टा है यह यह देखें यह हमारा डिजाइन नमबर फाइफ था लास्ट डिजाइन था यह मैं आप से सबी से गुजारिश करना चाहती हूँ प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज मेरे करना समय दुट्टा है रहा बजल मेरे चैनल का जड़ रहाँ 4व